दोस्तों, हाल ही में अयोध्या में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा की गई है, जिसके बाद अयोध्या खूब चर्चे में है और लोग अयोध्या को रामनगरी बता रहे हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी कहानी बताने वाले हैं, एक ऐसा इतिहास बताने वाले हैं जिसके बारे में शायद ही आप जानते होंगे। जब आप इसके बारे में जानेंगे तो आप ये कहेंगे कि क्या अयोध्या रामनगरी है या फिर अयोध्या कोई इस्लामिक नगरी है। हम आपको वो कहानी बताने वाले हैं जिसको लेकर के न जाने कितनी ही मीडिया ने उसे कवर किया। हालांकि अब इस पूरे मामले पर बहुत कम आ, कहा जा सकता है कि ख़बरें जो हैं आपको नज़र आती होंगी। असल में एक तरफ ये दावा किया जाता है कि अयोध्या में राम जी ने जन्म लिया, अयोध्या में अयोध्या से उनका एक जुड़ाव है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें इस्लाम धर्म के बारे में तो इस्लाम धर्म में जो सबसे पहले प्रॉफिट थे और कहा जाता है कि दुनिया का जो पहला व्यक्ति थे, दुनिया के जो पहले इंसान थे, उनका नाम आदम अलैहिस्सलाम है। आदम अलैहिस्सलाम के बाद उनके दो पुत्र हुए। उन दोनों पुत्रों के बीच में एक पुत्र जो है वो सही रास्ते पर थे और एक गलत रास्ते पे थे। हाबील और काबील के बारे में आप तमाम लोग शायद जानते हों। इन दोनों भाइयों में एक भाई जो है वो गलत रास्ते पर था और दूसरा एक अच्छा इंसान, एक अच्छा व्यक्ति और एक अल्लाह, एक ऊपर वाले को मानने वाला था। लेकिन दूसरे भाई ने एक भाई का कत्ल कर दिया, जिसको लेकर के आप तमाम लोगों को चाहिए कि आप इस्लामिक कहानियों को, इस्लामिक इतिहास को पढ़ें। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी पत्नी दादी हव्वा बहुत अकेले में रहने लगी। एक सूनापन होता था, एक अकेलापन होता था। लेकिन कुछ सालों के बाद ऊपर वाले ने उन्हें तीसरा बेटा दिया, जिनका नाम हज़रत आदम ने शीश अलैहिस्सलाम रखा। शीश अलैहिस्सलाम की बात करें तो वो काफ़ी खूबसूरत थे, चेहरा उनका काफ़ी नूरानी था। बहुत खूबसूरत होने की वजह से ही उनका नाम शीश अलैहिस्सलाम रखा गया। अब आप सोच रहे होंगे कि बात अयोध्या की थी और बात मैं एक प्रॉफिट के बारे में कर रहा हूँ, और यूं कहूँ कि दुनिया में जो प्रॉफिट आए इस्लामिक हिस्ट्री में, उनमें जो दूसरे नबी थे, जो दूसरे प्रॉफिट थे, उनका नाम शीश अलैहिस्सलाम है। क्या आप जानते हैं कि जिस अयोध्या में रामनगरी, जिस अयोध्या को रामनगरी बताया जाता है, उसी अयोध्या में शीश अलैहिस्सलाम का मज़ार है? जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। आप अगर सोशल मीडिया पर जाकर के इसके बारे में सर्च करेंगे, इसके बारे में जानकारी एकत्रित करेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि जिस जगह आप रामनगरी की बात करते हैं, असल में उसका बहुत पुराना इतिहास अगर आप पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे तो आपको ये मालूम चल सकेगा कि वहाँ पर इस्लामिक जो प्रॉफिट हैं, दूसरे प्रॉफिट जो हैं, वो वहीं से उन, उनका जो मज़ार है वो वहाँ पर है। तो अब आप सोच सकते हैं कि कितना पुराना रिश्ता जो है वो मुसलमानों का वहाँ से होगा। इस पूरे मामले को लेकर के आ, सोशल मीडिया पर कई सारी आ, कई सारे आर्टिकल्स हमें मिले थे जिसमें हमने एक ख़बर जो है आ, वो देखा तो हमने सोचा कि आप तमाम लोगों को बताऊं, क्योंकि कुछ लोग ये कहते हैं कि अयोध्या राम नगरी है, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि अयोध्या शीश नगरी है तो ये गलत नहीं होगा। उनका मज़ार वहाँ पर है और वो मज़ार आपको बताएं कि लगभग सत्तर फीट का हुआ करता था, सत्तर गज गज का हुआ करता था, सत्तर गज का। लेकिन जब लोदी सल्तनत आई, उस दरमियान उसका जो साइज़ है, उसकी उस मज़ार की, आ, की जो साइज़ थी, उस कब्र का आ, का जो आ, कहा जा सकता है कि लंबाई है, कब्र की जो लंबाई है वो तब तक बहुत कम हो गई थी, मज़ार का साइज़ बहुत कम हो गया था। बाद में उसे लोदी ने उस हिसाब से जितना वहाँ पर, जिस साइज़ में वहाँ पर आ, कहा जा सकता है कि ये जो मज़ार थी उतने ही साइज़ में उसे बनाया और उसके बाद आज भी वहाँ पर जो है वो लोग जाते हैं। और आपको बता दें कि सन उन्नीस सौ बानवे में जब कुछ गुंडे और मवालियों के द्वारा बाबरी मस्जिद को शहीद किया जा रहा था, जो कि इस हिंदुस्तान के संविधान पे सबसे बड़ा हमला था, उस दिन कुछ लोग थे जो हर समुदाय से थे, जिसमें हिंदू समुदाय के भी बहुत सारे लोग थे, जब उसी अयोध्या में उस शीश अलैहिस्सलाम के मज़ार की हिफाजत कर रहे थे। आइए इस पूरे मामले को लेकर के क्या कुछ जो खबर खबर है वो हम आपको बताते हैं। आपको बता दें कि जागरण ने इस खबर को छापा है और उसमें क्या कुछ बातें हैं वो आपको बताते हैं। आप देख सकते हैं कि अयोध्या जिन चुनिंदा धरोहरों से रामनगरी की प्राचीनता परिभाषित होती है परिभाषित होती है, हज़रत शीश की दरगाह उनमें से एक है। इस्लामिक परंपरा के अनुसार हज़रत शीश हज़रत आदम की 120 संतानों में से तीसरी संतान थे। हज़रत आदम स्वर्ग से धरती की जिस भूमि पर उतरे थे, असल में वह श्रीलंका में स्थित सदन द्वीप नाम की पहाड़ी है। वहां आज भी उनके चरण चिन्ह हैं, ऐसा दावा किया जाता है। आगे इस पूरे मामले में क्या कुछ जो है वो खबर है वो हम आपको बताते हैं। हज़रत आदम ने दस सौ पचास साल की लंबी उम्र पाई थी। करीब सौ वर्ष वहां गुजारने के बाद वे परिवार सहित अयोध्या की पवित्र धरती पर पहुंचे और यहाँ करीब 900 साल तक रहे। आदमियत के प्रचार प्रसार के सिलसिले में उनका अंतिम समय तो अरब देशों में गुजरा, पर उनके पुत्र और दूसरे पैगंबर अयोध्या के ही होकर रहे और यहीं वे पर्दा नशी भी हुए, मतलब यहीं उनका इंतकाल हुआ। सनातन परंपरा के एक अन्य पौराणिक स्थल मणि पर्वत के पृष्ठ में हज़रत शीश की मज़ार आज भी है। यह मज़ार छः गज लंबी है। इस्लामिक आख्यानों के अनुसार हज़रत शीश सत्तर गज के थे और उनकी मज़ार भी इतनी ही लंबी थी।
पंद्रहवीं शताब्दी ईस्वी में हज़रत शीश की मज़ार नए सिरे से सहेजने का श्रेय दिल्ली के तत्कालीन सुल्तान सिकंदर लोदी को है। हालाँकि सिकंदर लोदी के समय यह आदिकालीन मज़ार सत्तर गज के अपने मूल स्वरूप की जगह सिर्फ और सिर्फ छः गज तक सिमट कर रह गई थी। सिकंदर लोदी को यह मज़ार जिस स्वरूप में मिली, उन्होंने उसे उसी रूप में संरक्षित किया और तब से यह मज़ार छः गज के ही रूप में स्वीकृत सिरोधार्य है। दरगाह परिसर में हज़रत शीश की पत्नी बीबी हुरैमा, उनके पांच बेटे और हज़रत शीश के मुरीद ईरान की शहजादी, उनकी एक मुरीद थी जो कि ईरान की शहजादी थी, बीबी जाहिदी की भी मज़ार है। अयोध्या दुनिया को दे सकती है मानवीय एकता का संदेश। समृद्ध विरासत के विपरीत हज़रत शीश की दरगाह उपेक्षित है। ये बात कही जा रही है कि दरगाह के गद्द, गद्दी नशीन मौलाना आसिफ फिरदौसी कहते हैं कि यह हमारे ही नहीं बल्कि हिंदुओं और सभी इंसानों के पुरखे हैं। सरकार इस स्थल का जीर्णोद्धार कराकर जीर्णोद्धार कराकर अयोध्या से पूरी दुनिया को मानवीय एकता का संदेश दे सकती है और बात बात में लड़ने वाली इंसानी कौमें इस दर पर आकर गहन एक एकात्मक का बोध हासिल कर सकती है। श्री राम के पूर्वज से स्थापित होता है समीकरण। मतलब ये है कि वहाँ के जो गद्दी नशी हैं उनका ये कहना है कि जो श्री राम हैं उनका जो अगर उनका कहा जा सकता है कि जो वंश वाली है, अगर उसे आप देखेंगे तो उस मामले में हज़रत शीश अलैहिस्सलाम उनके पुरखे हैं, ऐसा दावा किया जाता है। हज़रत शीश का समीकरण श्री राम के पूर्वज और अयोध्या के अनादिकालीन राजा इश्वाकु इक्ष्वाकु से स्थापित किया जाता है। यह सर्वस्वीकृत है कि मनु, शत्रु, शतरूपा, आदम, हव्वा अथवा एडम ईव वास्तव में सृष्टि के प्रथम पुरुष और स्त्री हैं। इनके नाम में भिन्नता विभिन्न धार्मिक परंपराओं में प्रयुक्त भाषा के चलते है। इस्लामिक परंपरा प्रथम पैगंबर के रूप में जिन हज़रत आदम का जिक्र करती है वे वस्तुतः मनु के रूप में संभावित है और आदम के पुत्र के रूप में जिन हज़रत शीश की दरगाह है उनका समीकरण मनु के पुत्र इक्ष्वाकु से स्थापित किया जाता है। चार रजब को पर्दा नशी हुए थे हज़रत शीश। चार रजब को उनका इंतकाल हुआ था। हिजरी कैलेंडर के अनुसार हज़रत शीश चार रजब की तारीख को पर्दा नशी हुए थे। प्रतिवर्ष इस तारीख को हज़रत शीश का उर्स मनाया जाता है। इस बार चार रजब की तारीख यानी कि सोलह फरवरी को पड़ रही है। ये पुरानी खबर है, इस बार कब पड़ेगी ये आपको जो है इसके बारे में डिटेल अगर आपको जानना हो तो आप इसके बारे में सर्च कर सकते हैं। बाकी अयोध्या में, और आपको बता दें कि जागरण ने जो है इसको लेकर के ख़बर जो है वो छापी थी और ये खबर जब मैंने पढ़ा तो मैंने सोचा कि आप तमाम लोगों तक साझा करूं कि इस तरह के दावे किए जाते हैं कि अयोध्या राम नगरी है, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी दावा किया जाता है कि उसी अयोध्या में हज़रत शीश अलैहिस्सलाम का, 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 का कब्र है और वहीं पर उनका मज़ार है। समझिए उनके जो परिवार के लोग थे, उनकी पत्नी, उनके बच्चे और साथ ही साथ उनकी एक मुरीद थी जो कि ईरान की शहज़ादी थी, उनका, उनकी भी जो, उनका भी जो कब्र है वो वहीं पर है। तो ये कहानी है उत्तर प्रदेश के अयोध्या की, जिसके बारे में ये दावा किया जाता है कि वो रामनगरी है। लेकिन अगर आप इतिहास के पन्नों को पलट करके देखेंगे और जब इन तरह के इतिहास आप तक पहुंचेंगे तो आपको ये बात मालूम चलेगा कि ऐसा नहीं है। उस नगरी का इस्लामिक इतिहास के हिसाब से बहुत ज़्यादा नाता है और ये दावा किया जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब श्रीलंका में पैदा हुए तो उसके बाद कुछ सालों के बाद, कुछ सौ सालों के बाद वो हिंदुस्तान में भी पहुँचे और हिंदुस्तान की अयोध्या नगरी में भी पहुँचे और वहाँ पर उनके जो बच्चे हैं वो रहने लगे और आखिरी वक्त में हज़रत आदम जो हैं वो हिंदुस्तान को छोड़ गए थे। तो ये एक कहानी, एक कहानी ऐसी भी है। आपका इसके बारे में क्या कुछ विचार है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई पेशकश के साथ। आप तमाम लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये एक ऐतिहासिक कहानी है, एक इतिहास है। बाकी आपको इसके बारे में जानने के लिए अलग-अलग किताबों को पढ़ना चाहिए, वहाँ से इसके बारे में जानकारी हासिल करनी चाहिए।